जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों सुबह के चार बजे हम लोग शुरू कर रहे हैं amphoteric और amphiprotic टॉपिक। आज हम लोग जानेंगे कि क्या दोनों सेम होते हैं या इन दोनों में कोई अंतर होता है। तो उसके लिए हम एक काम करते हैं, एक पेपर को दो हाफ में डिवाइड कर लेते हैं। तो पहले हम लोग लेफ्ट हैंड साइड पर डिस्कस करेंगे amphoteric के लिए। लेफ्ट साइड में कुछ रिएक्शन लिए हुए हैं। पहले रिएक्शन के अंदर H2O जो है HCl के साथ रिएक्ट कर रहा है और दे रहा है हाइड्रोनियम आयन और Cl minus. आप जानते हैं HCl acid है, तो वाटर ने HCl acid के साथ रिएक्शन किया है हाइड्रोनियम आयन और क्लोराइड आयन देने के लिए। अब दूसरी रिएक्शन देखिए बच्चों, यहाँ पे वाटर जो है वो अमोनिया बेस के साथ रिएक्शन कर रहा है अमोनियम आयन देने के लिए और हाइड्रोक्सिल आयन देने के लिए। क्या आपको क्लियर है? तो यहाँ पे आपने देखा कि H2O जो हमारा कंपाउंड था उसने एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन किया है। अगले एग्जाम्पल में हमने Al2O3 लिया हुआ है, तो Al2O3 जो है वो HCl acid के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर दे रहा है। ठीक उसी तरीके से अगली रिएक्शन में Al2O3 NaOH base के साथ रिएक्शन करके हमारा सॉल्ट दे रहा है। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इन दोनों कंपाउंड ने, वाटर ने और हमारे Al2O3 ने, दोनों कंपाउंड ने बारी बारी से एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन कर पा रहे हैं। तो ऐसे कंपाउंड जो बेस और एसिड दोनों के साथ इजीली रिएक्ट कर जाते हैं वो कहलाते हैं amphoteric. ध्यान रखिएगा, the substance which can react with acid and base both, that will be amphoteric in nature. Clear है आपको? कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो एसिड और बेस दोनों के साथ इजीली रिएक्ट कर जाता है वो amphoteric कहलाता है, जैसा हमने ऊपर के दो कंपाउंड H2O और Al2O3 के साथ देखा। अब बात करेंगे बच्चों amphiprotic की। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने वाटर कंपाउंड लिया हुआ है, तो आप देखिए वाटर जो हमारा कंपाउंड है वो दो रिएक्शन दिखा रहा है। लेफ्ट साइड पे उसमें H plus add हो रहा है, प्रोटॉन ऐड हो रहा है, लेकिन राइट साइड पे माइनस H plus यानी प्रोटॉन को लूज कर रहा है, बाहर निकाल रहा है। तो जब वाटर H plus यानी प्रोटॉन को बाहर निकालता है तो OH माइनस यानी हाइड्रोक्सिल आयन बनता है, और जब H2O H plus को गेन करता है, लेता है, तो H3O plus hydronium ion बनता है। तो आप देख रहे हैं कि H2O ने यहाँ पे दो पार्ट, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे H2O ने H plus को लिया भी है और दिया भी है, यानी कि H2O proton ले भी सकता है और दे भी सकता है। अब बच्चों अगले एग्जाम्पल को देखिए, अमोनिया जो है लेफ्ट साइड में H plus को ले रहा है, प्रोटॉन को ले रहा है, तो बना रहा है अमोनियम आयन, और राइट साइड में आप देख रहे हैं कि ये लूज कर रहा है प्रोटॉन को, H plus को निकाल रहा है, तो बना रहा है NH2 minus ion. दोनों एग्जाम्पल से आपको क्लियर तो हो ही गया होगा कि H2 और अमोनिया जो है वो प्रोटॉन को ले भी सकते हैं और दे भी सकते हैं। तो कोई भी ऐसा कंपाउंड जो H plus को ले सकता है और दे भी सकता है वह कहलाता है amphiprotic.
अब यहाँ पे दो एग्जाम्पल और लिए हैं, आप इनको देख लीजिए। यहाँ पे दो कंपाउंड थे, इस बार हमने दो आयन लिए हुए हैं, दोनों में डिफरेंस है। ये देखिए एस एच माइनस यहाँ पे हमने लिया हुआ है, तो ये देखिए जब ये H plus को लेता है, प्रोटॉन को लेता है, तो ये बन जाता है एच टू एस, लेकिन जब ये प्रोटॉन को लूज करता है, निकालता है, माइनस करता है, तो ये बन जाता है सल्फाइड एनायन। क्लियर आपको? तो यहाँ पे एस एच माइनस जो आयन है वो H plus ले भी सकता है और दे भी सकता है। तो क्लियर हुआ, amphiprotic है ये नेचर में। अब बात करते हैं H S O four minus ion यानी बाइसल्फेट एनायन की। तो जब ये H plus लेता है तो ये सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन जब ये प्रोटॉन H plus को लूज करता है, प्रोटॉन को निकालता है, तो ये सल्फेट एनायन में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पे हमने दो कंपाउंड लिए और बच्चों दो आयन लिए, तो इन एग्जाम्पल से आपको क्लियर हुआ होगा कि कोई भी कंपाउंड या कोई भी आयन जो H plus यानी कि प्रोटॉन ले सकता है और दे सकता है वह कहलाता है amphiprotic. Any substance or ion which can gain or lose proton H plus will be amphiprotic in nature. ध्यान रखिए, all amphoteric are amphiprotic in nature. जितने भी एम्फोटेरिक कंपाउंड होते हैं वो सारे के सारे amphiprotic इन नेचर होते हैं। It means वो प्रोटॉन लेंगे, ले भी सकते हैं और दे भी सकते हैं। लेकिन जितने भी हमारे amphiprotic कंपाउंड होते हैं वो सारे के सारे amphoteric नहीं होते हैं। तो देखिए हमने वाटर लिया है तो वाटर जो है हमारा amphoteric भी है और amphiprotic भी है, क्लियर है। लेकिन अगर मैं यहां पे एच टू एस ओ फोर ले लेता हूं तो एच टू एस ओ फोर जो होगा उसको amphoteric होने के लिए एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करना चाहिए। तो बेस के साथ तो ये रिएक्शन करेगा, लेकिन एसिड एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है। इसका मतलब ये amphoteric नहीं है। क्लियर है आपको? यही कहा था आपको कि सारे के सारे amphiprotic कंपाउंड amphoteric नहीं होते हैं, कुछ होते हैं, सारे नहीं होते हैं, लेकिन सारे amphoteric amphiprotic का एग्जाम्पल है। ऐसा आप डिफरेंट रिएक्शंस में देख सकते हैं। तो बच्चों आज हमने जाना amphoteric और amphiprotic का डिफरेंस। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा।